दोस्तों नमस्कार, आज है 10 जुलाई और आज के इस वीडियो में हम indian express के इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स और एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे जो हमारे बीपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से भी रेलिवेंट हो या फिर वो एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट हो। तो हम मेंस के भी आर्टिकल देखेंगे और प्रीलिम्स रिलेटेड फैक्ट्स भी देखेंगे, उन आर्टिकल्स में क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। पहला आर्टिकल जो है फोकस करने लायक है, देखो आज ज़्यादा आर्टिकल है नहीं, फिर भी मैंने पिक करके निकाला है, जितना भी जो रेलिवेंट हो सकता था उसको मैंने निकाला है, क्योंकि अगर वीक में देखो ना तो 3 से 4 दिन ही ऐसे डेज रहते हैं जहाँ पे तुमको रेलिवेंट न्यूज़ और आर्टिकल्स मिलेंगे, अदरवाइज़ तो बस पॉलिटिकल और वायलेंस और ये सब जो डेली का day to day fight fighting है वो सब चलता रहता है। पहला न्यूज़ है आईआईटी जोधपुर से रिलेटेड, क्योंकि आईआईटी जोधपुर ने बीटेक प्रोग्राम स्टार्ट किया है हिंदी में। ये थोड़ा पिकुलियर है। क्यों पिकुलियर है कि जितने भी आईआईटीज़ हैं, है ना, आईआईटीज़ हैं, इनका एक कंसोर्टियम है या इनकी एक ग्रुपिंग है, फॉर्मल कहें इनफॉर्मल कहें। इस, इस ग्रुपिंग ने गवर्नमेंट को कॉशन किया था, दे कॉशन गवर्नमेंट। किस बात के लिए उनको कॉशन किया था गवर्नमेंट को? कॉशन मतलब होता है कि पहले से चेताया था कि देखिए अगर आप ऐसा करेंगे तो ऐसा हो सकता है। किस बारे में चेताया था? कहा था कि आप बीटेक प्रोग्राम हिंदी में ले आएंगे, बहुत अच्छी बात है। क्या फ़ायदा होगा इसका? जो रूरल कम्युनिटी से लोग आते हैं, है ना, वो पढ़ाई अब आसानी से इंजीनियरिंग की भी कर सकते हैं, आईआईटी लेवल की पढ़ाई जो है वो आसानी से कर सकते हैं। दूसरा फैक्ट ये था कि अगर हम हिंदी में रखते हैं तो हम रीजनल लैंग्वेज को प्रमोट कर रहे हैं, हम रीजनल लैंग्वेज को प्रमोट कर रहे हैं। जैसे तुम देखोगे चाइना में मैंड्रिन चलता है, रशियन में, रशिया में रशियन चलता है, जर्मनी में जर्मन चलता है। तो those countries use their own languages. Spain में देखोगे तो उनका अपना स्पेनिश है। तो अगर वो कंट्रीज अपनी अपनी भाषाएं यूज़ कर सकते हैं तो हम लोग हिंदी क्यों नहीं यूज़ कर सकते? ये इसी सवाल पे, इसी को बेस बना के लोग ये प्रमोट करना चाहते हैं कि बीटेक को हिंदी में पढ़ाओ। अब तुम समझो, तुम 4 साल आईआईटी दिल्ली में पढ़ लिए, आईआईटी दिल्ली में 4 साल पढ़ लिए कंप्यूटर साइंस में। कंप्यूटर साइंस तुमको जो इंग्लिश माध्यम, मैं अभी इंग्लिश मीडियम की बात कर रहा हूँ, तुम आईआईटी दिल्ली में कंप्यूटर साइंस से पढ़े, उसके बाद तुमको बहुत अच्छी पैकेज लग गई गूगल या माइक्रोसॉफ्ट में या फिर किसी एबीसी कंपनी में जिसका हेडक्वार्टर शिकागो में है या सैन फ्रांसिस्को में है, तुम्हारा वहाँ प्लेसमेंट हो गया, तुम वहाँ चले गए। अब तुम चूंकि पहले से तुम्हारा माध्यम अंग्रेजी का रहा है, पहले से तुम चीज़ों को पकड़ पा रहे हो, कम्युनिकेशन स्किल है तुम्हारे अंदर, तो तुम वहाँ अपने आप को अडेप्ट भी कर लोगे। अदरवाइज़ क्या है, अगर तुम यहाँ से पास आउट होते हो, तुम्हारा वैसा बैकग्राउंड नहीं है, तुम्हारे अंदर जो आ, आ, Verbal and non verbal skills जो होते हैं, जो कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं, जो किसी भी नौकरी करने के लिए सरकारी को छोड़ के जो प्राइवेट सेक्टर में सस्टेन करने के लिए जो भी एबिलिटीज़ चाहिए वो तुम्हारे अंदर अगर नहीं है तो तुम वहाँ सस्टेन नहीं कर पाओगे। तो अगर आईआईटी जोधपुर ये चेष्टा करती है कि गांव से लोगों को लाएं, जो गांव से लोग बिल्कुल आईआईटी में पढ़ सकते हैं, ऐसा कोई रोक टोक नहीं है और होना भी नहीं चाहिए, उनको भी अधिकार है उतना, लेकिन उनका बेस तो इतना स्ट्रांग बनाओ ना तुम कि एटलीस्ट सिर्फ बीटेक एक मकसद ना रहे, ताकि बीटेक के बाद फिर क्या करें लोग, सिविल सर्विसेज की तैयारी करें, क्योंकि ऑप्शन नहीं है उनके पास नौकरी का। हिंदी माध्यम में एमटेक होगा क्या? बीटेक अगर कर भी दिया हिंदी में तो एमटेक होगा क्या? तो जब तक सरकार एक इकोसिस्टम नहीं क्रिएट करती है, कहने का मतलब कि आप बीटेक कर लो हिंदी में, एमटेक कर लो हिंदी में, या फिर बीटेक के बाद जो नौकरी का प्रावधान है वो हम ऐसा करवाएंगे कि तुमको हिंदी वालों को भी बढ़िया से नौकरी मिलेगा। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि ये जो स्टूडेंट हैं जो हिंदी मीडियम में पढ़ेंगे, इन चार सालों में इनको जॉब कंप्लाइंट होना पड़ेगा कि जॉब में जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से अपने स्किल्स को ढालना पड़ेगा इनको। जो ग्लोबलाइजेशन, अभी देखो क्या होता है कि अगर तुम जॉब करोगे कहीं तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ वहाँ एक कंट्री के लोग रहें, वहाँ यूएस वाले भी साथ में काम करते हैं, जापान के लोग साथ में काम करते हैं, जर्मन साथ में काम करते हैं, यूनाइटेड स्टेट से आते हैं साथ में काम करने। तो क्या सबसे हिंदी में बात कर लोगे? नहीं। English is the common language in the global scenario. अगर तुम उस तरह की इंडस्ट्री में जाते हो, कंप्यूटर साइंस अगर लिए हो और तुम्हारा प्लेसमेंट उस तरह की कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनी में हो रहा है, तो वहाँ का जो वर्क कल्चर है उसको तुमको देखना पड़ेगा। अगर सरकार को हिंदी माध्यम को प्रमोट करना है तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सरकार को एक इकोसिस्टम बनाना पड़ेगा, इस तरह का इकोसिस्टम जिसमें सिर्फ सारे स्टूडेंट सस्टेन कर सकें अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से और धीरे धीरे उसमें इन्हांसमेंट भी कर सकें। इस पर ऑलरेडी आईआईटीज ने कॉशन किया था कि there are potential challenges related to employment opportunities, industry requirements and the globalised work place. देखो सारा चीज़ डिमांड सप्लाई का है, है ना, सारा चीज़ डिमांड सप्लाई का है। जब तक डिमांड नहीं होगा तुम सप्लाई कितना भी रेडी करके रखो, क्या फ़ायदा है पास आउट होके फिर तैयारी करोगे एसएससी सीजीएल का, राइट। तो this this is happening actually, ये इंडिया में हो रहा है अभी। एक टाइम था, एक टाइम था देखोगे उन्नीस सौ पंचानवे, नहीं ये ज़्यादा हो गया, दो हज़ार, दो हज़ार दो से लेके दो हज़ार पंद्रह सोलह तक मान लो, ये एक ऐसा टाइम था जब इंजीनियरिंग का बूम था। मतलब लोग चाहते थे क्या इंजीनियर कैसे बना दें। रीज़न क्या था, अभी जस्ट आईटी सेक्टर का बूम होना शुरू हुआ था इंडिया में, lot of job opportunities started pouring in. इस वजह से नौकरी मिलना बहुत आसान हो गया। इंजीनियरिंग करके किसी का भी कैंपस प्लेसमेंट इजीली हो जा रहा था, लोग इंजीनियरिंग कर रहे थे। लेकिन धीरे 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 चीज़ें सेचुरेट होते गई, आज उल्टा हो गया है, है ना, आज उल्टा हो गया। हम लोग इस पर भी आगे एक आर्टिकल, बहुत बढ़िया आर्टिकल है बेसिक साइंसेज के रिलेटेड, उस पर कितना आ, आ, किस कितनी फंडिंग होनी चाहिए, कितना रिसर्च में उसमें फंड आना चाहिए, सब पे बात करेंगे।
कहने का मतलब कि अगर आप हिंदी माध्यम को प्रमोट कर रहे हो बीटेक हिंदी माध्यम में, तो उसका एक इकोसिस्टम बनाओ, आप उन, उनको इंग्लिश क्लासेस दो अलग से, है ना, क्योंकि उनका मदर टंग में पढ़ना अच्छी बात है, आप सब्जेक्ट समझ जाएंगे। सब्जेक्ट समझना is not at the not the goal at all. What is important is how are they are able to develop themselves for the employment ready. जब पास आउट होते हैं, जब कैंपस प्लेसमेंट में बैठते हैं, तो एटलीस्ट उनके पास इतना स्किल होना चाहिए कि जो हायरिंग के लिए आए हुए हैं वो उनसे इंप्रेस होकर उनको हायर करें। यही अल्टीमेट मकसद होता है ना। तो फिर क्या करेंगे, ये, ये बोलेंगे कि एक काम करो, हम पीएसयू को बोल देंगे कि जितने पीएसयू जाते हैं वहाँ उनको हम कहेंगे कि तुम वहाँ हायर कर लो। ठीक है, हायर तो कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये कितनों को हायर करेंगे, how many students will be hired by PSUs only, है ना। तो ये सब थोड़ी थोड़ी इशूज़ हैं। तो कोई भी चीज़ होता है तो थोड़ा सा उसके आगे पीछे समझ के सरकार को एक पॉलिसी मेकिंग जो है एक होलसम दिशा में करनी चाहिए, ना कि सिर्फ एक अभी प्रेजेंट के सिचुएशन को डील करने के लिए चीज़ आगे बढ़ानी चाहिए। अब देखो यहाँ पे राइटर क्या-क्या बोलते हैं उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पे तर्क ये है क्यों हिंदी माध्यम को प्रमोट किया गया है। ये कह रहे हैं कि जब स्टूडेंट अपने मदर टंग में उनको सिखाया जाता है तो उनके अंदर लर्निंग क्षमता जो है हाईएस्ट होता है, उनके कंसेप्ट काफ़ी क्लियर होते हैं, और जब वो अपने मदर टंग में पढ़ रहे होते हैं तो उनके अंदर इनोवेट करने की एबिलिटी, लर्न जल्दी सीखने की एबिलिटी ज़्यादा हो जाती है। और साथ में देखो ये बहुत अच्छी बात है इन्होंने कही कि they will be providing with the English classes, their communication skills will be polished. तो अगर ये चीज़ किया जा रहा है then this is well and good initiative, ये बिल्कुल कमेंडेबल इनिशिएटिव है, क्योंकि मदर टंग में आदमी ज़्यादा अच्छे से सीखता है, इनोवेट कर पाएगा। जब इनोवेट कर पाएगा चीज़ों को तब वो एक्सेल कर पाएगा अपने जॉब में। जो गैप बनेगा उस गैप को ब्रिज करने के लिए ये बोल रहे हैं कि हम क्या करेंगे, इंग्लिश क्लासेज लाएंगे, लैंग्वेज कोर्सेज लाएंगे, कम्युनिकेशन स्किल्स लाएंगे, ताकि वो अपने सेकेंड या थर्ड ईयर में एटलीस्ट इंग्लिश में शिफ्ट कर सकें, और जब तक वो ग्रेजुएट हों तब तक वो कंप्लीटली अपने इंग्लिश बैचेस के समानांतर लेवल पे वो आ सकें in terms of technical skills as well as in terms of communication skills. तो इसमें एक चीज़ और बोला जाता है कि the I Q level of students who do not come from English medium are as good as English medium. ऐसा कुछ नहीं है कि हिंदी माध्यम के जो विद्यार्थी हैं उनका I Q कम है, ये बिल्कुल ही गलत है। लेकिन उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिस हो रही हैं क्योंकि वो अपनी मदर लैंग्वेज में लैंग्वेज में चीज़ों को नहीं पढ़ पा रहे हैं। अब देखो, कोई बच्चा अगर हिंदी माध्यम में पढ़ा बचपन से तो उसकी क्या गलती है, उसकी क्या गलती है, है ना। सरकार, कितने सरकारी स्कूलों में आप अंग्रेजी पढ़ा रहे हैं? नहीं पढ़ा रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि सब प्राइवेट स्कूल में पढ़े ही शुरुआत से, ज़रूरी नहीं है कि सारे कन्वेंट स्कूल में पढ़े ही। तो ये सब कुछ मूलभूत समस्याएं हैं जो एजुकेशन सिस्टम में हम बात करते हैं कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 की आई थी उससे ये इन अलाइंड है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें जो बताई गई हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में उसको भी तो फॉलो करिए, है ना। तो सारी चीज़ों को एक साथ लेने की बात यहाँ पे सोची जा सकती है और इस आर्टिकल का यही उद्देश्य था। और इसको बस अपना एक डेवलप करना है चीज़ कि अगर इस तरह का चीज़ कुछ आए तो कुछ लिखने के लिए क्या लिख सकते हैं हम लोग, है ना। तो इस तरह की बातों को आ, सुन के डिस्कस करके हम लोग इसको डेवलप करते हैं। अब देखो, अब जॉब सिनारियो के बारे में एक आर्टिकल, बहुत बढ़िया आर्टिकल है ये, है ना। ये एडिटोरियल है एक्चुअली indian express का। देखो इसमें दो तरह का होता है, एक होता है जो न्यूज़पेपर की तरफ से आता है लिखा हुआ, और एक होता है जो उसमें अलग-अलग राइटर्स जो हैं या फिर जो कॉलमनिस्ट हैं वो लिखते हैं। तो जो कॉलमनिस्ट लिखते हैं वो हम लोग जनरली देखते हैं कि बीच वाले में रहता है, और जो साइड में रहता है ना दो तीन छोटा-छोटा, ये जो है ये न्यूज़पेपर की तरफ से रहता है, न्यूज़पेपर का व्यू रहता है उसमें, है ना। तो ये जो है अभी ये न्यूज़पेपर का व्यू है, ये न्यूज़पेपर का व्यू है। तो ये कहना चाह रहा है कि अभी देखो आप इकोनॉमी तो एकदम फास्ट पेस में बढ़ा रहे हो, आप बोल रहे हो कि आप ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की दिशा में हम लोग काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, बिल्कुल सही है, लेकिन उसके साथ जो इनएडिक्वेट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं, even though economy is growing at fast clip, तो ये सजेस्ट करता है कि वी आर नॉट डूइंग जितना चाहिए इकोनॉमी को जॉब रिक्वायरमेंट, जॉब जनरेशन के लिए, ठीक है। आरबीआई ने एक डेटा रिलीज़ किया था, इस डेटा के अनुसार ये कहा गया है कि जितने भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट हुई हैं बेसिकली एग्रीकल्चर सेक्टर में जनरेट हुई, या फिर उसके बाद कंस्ट्रक्शन ट्रेड सेक्टर में, या फिर ट्रेड सेक्टर में, है ना। लेकिन इन सेक्टर्स में भी एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट हुआ, लेकिन उस एम्प्लॉयमेंट की जो प्रोडक्टिविटी है वो ऑल टाइम लो है, मतलब बहुत पुअर प्रोडक्टिविटी है। तो इस तरह का चीज़ अगर होगा तो हम किसी भी तरह से वर्कर्स के वेज के बारे में नहीं सोच सकते कि उनकी, उनका तनख्वाह बढ़ाया जाए, उनका, क्योंकि हमको प्रॉफिट ही नहीं होगा तो हम तनख्वाह कैसे बढ़ाएंगे, राइट। तो कुछ सालों में ये देखा गया है कि there has been a sharp peak in the labour force participation rate as seen from the periodic labour force survey. हाँ, ये तुम यूज़ कर सकते हो अपने एसे में, या फिर अपने किसी जो तुम्हारा G S two section two का इकोनॉमी का क्वेश्चन आएगा उसके एम्प्लॉयमेंट वाले में ये चीज़ मेंशन कर सकते हो कि रिसेंट का जो labour labour force participation rate है या periodic labour force survey report जो आता है उसके अनुसार ये कह सकते हैं कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन में इंक्रीज हुआ है। तो इंक्रीज होने का रीज़न क्या है? रीज़न मेन है कि वीमेन जो हैं उन्होंने लेबर फोर्स को ज्वाइन किया है। Women have joined the labour force and due to this there has been a substantial increase in the periodic labour surveys. लेकिन चूंकि ये जो नंबर ऑफ एंट्रीज जो बढ़ी हैं they are engaged in self employment. अब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मतलब कहीं कहीं वो हेल्पर के रूप में काम करती हैं, या फिर जो उनका एम्प्लॉयमेंट होता है वो इनफॉर्मल होता है। तो अगर इनफॉर्मल होता है तो इसकी काउंटिंग हम नहीं कर पाते हैं, इसकी काउंटिंग नहीं कर पाते हैं, इसका हिसाब नहीं रख पाते हैं, इसका इकोनॉमी को डायरेक्ट फ़ायदा नहीं हो पाता है, जीडीपी कैलकुलेशन में वो काउंट नहीं हो पाता है।
तो ये सब चीज़ें हैं कि हम जॉब बढ़ा तो रहे हैं, सॉरी इकोनॉमी बढ़ा तो रहे हैं, लेकिन जॉब क्रिएट नहीं हो रहा है। जहां जॉब क्रिएट हो रहा है, जहां लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो फॉर्मलाइज नहीं है, जिसके कारण हमारे जीडीपी नंबर में जो एम्प्लॉयमेंट का पार्टिसिपेशन है वो काउंट नहीं हो पा रहा है, उनका जो पार्टिसिपेशन है वो काउंट नहीं हो पा रहा है। ठीक है, फिर यहाँ पर ये कहते हैं राइटर कि इंडिया की जो डेवलपमेंट स्टोरी है, मतलब इंडिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है वो इस तरह से हुई है कि नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट जितने भी बढ़े हैं उनकी जो प्रोडक्टिविटी बढ़नी चाहिए थी वो इनएडिक्वेट है, मतलब कहीं पे स्टैगरिंग है, वो कहीं पे बहुत ज़्यादा है, कहीं पे बहुत कम है, है ना। एक यूनिफॉर्म रेट से जो नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट की प्रोडक्टिविटी है वो नहीं बढ़ी है। तो क्या होता है, जो इनफॉर्मल सेक्टर है इसकी प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम होती है, जो फॉर्मल सेक्टर है उसकी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो एक रिपोर्ट आई थी state of working India report, इसने कहा कि there is a weak link between long run GDP and non farm employment growth, क्योंकि जो हमारा नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ है, यानी कि ऐसा एम्प्लॉयमेंट जो फार्मिंग से रिलेटेड ना हो, इसका जो ग्रोथ है और हमारे जीडीपी का जो ग्रोथ है वो दोनों सिंक नहीं हो पा रहा है, क्योंकि हम एम्प्लॉयमेंट नॉन फार्म की तो बढ़ा रहे हैं लेकिन उसकी प्रोडक्टिविटी हम नहीं बढ़ा पा रहे हैं। तो ये प्रोडक्टिविटी रिफ्लेक्ट होती है जीडीपी में, तो प्रोडक्टिविटी जब बढ़ा नहीं पा रहे हैं तो जीडीपी को हम चेंज नहीं कर पाएंगे, एक सब्सटैंशियल इंप्रूवमेंट जो होता है वो हम नहीं कर पाएंगे। फिर एक रिपोर्ट आता है इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट 2024, जिसमें यह कहा जाता है कि the production process has increasingly become capital intensive and labour saving. एक और रीज़न ये बताते हैं कि अभी क्या है, जैसे कोई भी स्टील प्लांट खुलना है, मैं एग्जांपल देता हूँ, अभी कहीं स्टील प्लांट आना है तो ये स्टील प्लांट जो आएगा, पहले क्या होता था 1950s to 1980s और 85 यू कैन से, उस समय क्या होता था कि जो टेक्नोलॉजी थी वो आइदर देसी टेक्नोलॉजी यूज़ करते थे, नॉर्मल रोलिंग यूज़ करते थे, या फिर वो टेक्नोलॉजी कहीं ना कहीं रशिया से मंगा लिया, है ना। तो ऐसे कंट्रीज से मंगाया जो चीप है और उतनी ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होती थी। तो उस टाइम पे लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ होता था ये सब। अभी भी लेबर इंटेंसिव है, अभी भी अनस्किल्ड लेबर की संख्या बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कंपेरेटिवली जो लेबर की रिक्वायरमेंट है वो अभी कम हुई है पहले से, क्योंकि अभी 85 के बाद जो है और अभी के टाइम पे अगर 2024 की हम बात करें तो एआई और मशीन लर्निंग ने रिवोल्यूशनाइज कर दिया है सेक्टर को, सारी चीज़ें ऑटोमेट हो गई हैं। तो सारी चीज़ें जब ऑटोमेट हो गई हैं तो क्या होगा, लेबर की रिक्वायरमेंट भी कम होती जाएगी। तो अभी क्या है, ये कहना चाह रहे हैं कि इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट ये कहना चाह रहा है कि अभी जितना भी इंडिया में प्रोडक्शन प्रोसेस है, प्रोडक्शन प्रोसेस किस में होगा, मैन्युफैक्चरिंग में होगा, या फिर सर्विसेज में कहीं कहीं भी प्रोडक्शन प्रोसेस बोलते हैं कि ये प्रोडक्शन प्रोसेस है। तो इसमें क्या होगा कि ये कैपिटल इंटेंसिव, जी पैसा लगाने वाला बात हो गया, आप जितना इन्वेस्ट करो, बड़ा बड़ा जो है ना तुम, अ, डिजिटल बोर्ड लगा लो, ये कैपिटल इंटेंसिव हो गया, लेकिन उसमें तुम क्वालिटी टीचर्स नहीं ला रहे हो, तुम उसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो, है ना।
अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो तुम इतनी टेक्नोलॉजी ले आए कि तुमने ऑलरेडी 50-60 एम्प्लॉय को एक प्लांट में ऑलरेडी बाहर कर दिया क्योंकि उनकी जगह मशीन ने ले लिया। तो इस तरह की चीज़ें भी इंडिया में हो रही हैं और ये एक मेंटेन रहा तो ये किसी भी तरह से इंडिया के सामने चैलेंज क्रिएट करने से कम नहीं होगा। ये ज़रूरत है कि अभी इसको बढ़ाया जाए। एक रीज़न और भी है ज़रूरत, जब भी इस तरह का क्वेश्चन है तो एक पॉइंट जरूर लिख देना उसमें, उसमें डेमोग्राफिक डिविडेंड की चर्चा जरूर करना। ये चर्चा क्यों इंपॉर्टेंट है मैं ये भी बताता हूँ। देखो डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, ऐसा एज जो वर्किंग एज पॉपुलेशन में हो, यानी कि उसका एज जो है वो 14 साल से लेके और पैंसठ कहें तो 60 या पैंसठ साल का हो। तो ये जो होती है, सॉरी 18, 14 भी हो सकता है, 18 का हो तो ज़्यादा ठीक है, बट हर जगह तुमको जो है ना ये 14 ही मिलेगा, तो हम लोग भी 14 ही यूज़ करते हैं। 14 टू 65 जनरली मैक्सिमम लिया जाता है इसमें और इसमें मिनिमम, ताकि जो हमारा है ना सैम्पलिंग वाला एरिया है वो ज़्यादा रहे। तो डेमोग्राफिक डिविडेंड होता है कि ऐसी पॉपुलेशन जो वर्किंग एज पॉपुलेशन हो, तो जहाँ पे वर्किंग एज पॉपुलेशन ज़्यादा होगी वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होगी, जीडीपी में उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होगा। तो जब भी जॉब वाली चीज़ें हैं तो लिखना कि डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है इंडिया की 2030 से 2045 तक ये मैक्स होने वाली हैं। और आप भी गौर करना कि इस टाइम पे जितने भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं अभी ही रिक्वायर्ड है। अब देखना 2045 से के बाद जॉब की रिक्वायरमेंट इतनी कम हो जाएगी क्योंकि एजेड होने लगेंगे। अभी जो यंग एज पॉपुलेशन है 20 साल है, वो 40 साल के हो जाएंगे। तो उसके बाद अगला जो जनरेशन आएगा उसके लिए जॉब की कमी नहीं होगी, क्योंकि उस समय तक जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो शिफ्ट हुआ रहेगा हायर एज ग्रुप की तरफ, है ना। तो हम लोग का जो एज ग्रुप है अभी डेमोग्राफिक डिविडेंड में आता है। एक टाइम के बाद हम लोग इस डेमोग्राफिक डिविडेंड से हो सकता है बाहर हो जाए और एक नया, अ, जो है ना, अ, कंप्लीट वो एंट्री मारे और उसके लिए काफ़ी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, क्योंकि हमारे यहाँ सप्लाई डिमांड वाला चीज़ है। डिमांड तो होगा लेकिन सप्लाई कम होगा। अभी डिमांड कम है, सप्लाई ज़्यादा है, इसलिए भारी अनएम्प्लॉयमेंट है, लोग सब सिविल सर्विसेज की तैयारी करने आ जाते हैं, है ना। चलो, आई एम नॉट डिमीनिंग। अब ये बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है और मेरा फेवरेट टॉपिक है ये, साइंस में इन्वेस्टमेंट। साइंस में इन्वेस्टमेंट कहने का मतलब बेसिक साइंसेज रिसर्च में इन्वेस्टमेंट। अब तुम बोलोगे कि क्या डिफरेंस होता है इसको। देखो, एक संस्था है इसरो, एक संस्था है आईआईएससी बैंगलोर, दोनों में क्या डिफरेंस है? अगर हम इसरो के कमर्शियल, अ, लॉन्चेस को हटा दें, जो रिसर्च का काम करती है इसरो, रिसर्च, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम करती है, सिर्फ उसको देखें तो this in, this is involve in higher sciences, higher sciences. IISc is involve in basic sciences.
आईआईएससी का क्या काम रहेगा कि फिजिक्स में किस तरह की डेवलपमेंट्स किए जाने चाहिए, केमिस्ट्री में किस तरह की डेवलपमेंट्स किए जाने चाहिए, है ना, फिर, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स में किस तरह की डेवलपमेंट्स किए। अब जो इसरो है वो इन टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करके हायर साइंस पे रिसर्च करेगा, है ना। तो बेसिक साइंसेज पे जो रिसर्च होते हैं उनका उपयोग हायर साइंसेज में होता है टेक्नोलॉजी को और ज़्यादा इन्हांस करने के लिए। सरकार जितना इस पे इन्वेस्टमेंट करेगी हायर साइंसेज में उसका इन्वेस्टमेंट का रिटर्न उतना ज़्यादा अच्छा आता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर के एम चंद्रशेखर जी जो हैं वो काफ़ी कुछ लिखते हैं कि किस तरह से हम इंडिया के आर एन डी एक्सपेंडिचर और बाकी देशों के आर एन डी एक्सपेंडिचर को देखेंगे तो पता लगेगा हम कहीं नहीं हैं। जैसे देखो अभी प्राइम मिनिस्टर का इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है, एक रिपोर्ट आई थी उसकी आर एन डी एक्सपेंडिचर इकोसिस्टम, ठीक है। हम लोग अभी सारा बेसिक साइंसेज में आर एन डी एक्सपेंडिचर की बात करेंगे। उन्होंने ये पॉइंट आउट किया कि यूनाइटेड स्टेट्स में 2.8% ऑफ जीडीपी, चाइना में 2.1% ऑफ जीडीपी, इसराइल में 4.3% ऑफ जीडीपी एंड साउथ कोरिया में 4.2% ऑफ जीडीपी यूज इन्वेस्ट होता है किसमें? रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। क्या चीज़ का research and development? Basic sciences का research and development. Got it. लेकिन अगर यहाँ देखो इंडिया में, तो इंडिया में अभी हम लोग सोच ही रहे हैं कि अपना आर एन डी स्पेंडिंग को 2% बढ़ाएं, क्योंकि ये 0.6% से 0.7% इतना ही झूलता रहता है, है ना। तो अब इसके लिए हम लोग बहुत सारी चीज़ें करते हैं। अब जैसे बहुत को आप लोगों ने पार्टिसिपेट भी किया होगा इंडियन साइंस कांग्रेस में। Indian science congress basic sciences पे क्या होता है, एक, आ, बहुत तरह के कॉम्पिटिशन्स होते हैं इसमें, तो ये हो गया। फिर तुम्हारा, अ, जूनियर साइंटिस्ट फेलो भी होता है, उसमें बहुत आई आई टीज़ का भी फेलो प्रो, प्रोग्राम चालू किया उन्होंने, जो स्कूलिंग के टाइम का है। इसरो के बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं। तो इससे क्या होता है कि जो बेसिक साइंसेज की, अ, अ, यूथ में इंटरेस्ट है उसको हम ज़्यादा और एलिवेट कर सकें। राइटर इस आर्टिकल से यही कहना चाह रहे हैं कि इंडिया को अगर देखना है कि आने वाले टाइम पे हमको एम्प्लॉयमेंट को इंक्रीज़ करना है, अगर हमको, अ, टेक्नोलॉजी का मास्टर बनना है वर्ल्ड में, तो ये ज़रूरी है कि हमको अपने आर एन डी इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करना होगा, हमारे अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ाना होगा। और जब गवर्नमेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे ध्यान देगी तो ओवरऑल हमारे डेमोग्राफिक डिविडेंड का फ़ायदा होगा। यहाँ पे देखो, PM Modi has underlined the importance of science and technology research and development in building the foundations of a great economy, है ना। ऐसा प्रधानमंत्री जी ही कहते हैं। इस लाइन से स्टार्ट किया जा सकता है किसी भी ऐसे को या किसी भी आंसर को, तो अच्छा रहेगा। अगला है High Seas Treaty, है ना। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? दिस इज, पहला तो तुम्हारे प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, दूसरा ये तुम्हारे मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है कि High Seas Treaty की बात चल रही है, क्या होता है High Seas Treaty, है ना। तो इसमें India will sign and ratify the High Seas Treaty. तो ये High Seas Treaty होता क्या है पहले ये समझना चाहिए। तो अभी क्या है कि जो High Seas Treaty है वो एक इंटरनेशनल लीगल आर्किटेक्चर है for maintaining the ecological health of the oceans.
जो समंदर हैं उनका इकोलॉजिकल हेल्थ मेंटेन करने के लिए High Seas Treaty की जाएंगी। इसका उद्देश्य क्या होगा, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? Basically this treaty is for, this treaty is meant for reducing pollution and for conservation and sustainable use of biodiversity and other marine resources in ocean waters. तो ये हो गया कि what is of high sea treaty. इसी में हो गया कि what is the objective of high sea treaty, है ना। तो पहला चीज़ क्या चीज़, तो ये एक इंटरनेशनल लीगल आर्किटेक्चर है जो इकोलॉजिकल हेल्थ, ओशंस के इकोलॉजिकल हेल्थ को मेंटेन करने की दिशा में काम करता है। ऑब्जेक्टिव क्या है कि ओशन को पॉल्यूशन से बचाया जा सके, उसके, उसका जो बायोडाइवर्सिटी है उसका कंजर्वेशन किया जाए और उसका सस्टेनेबल यूज़ किया जाए ताकि सारी मरीन रिसोर्सेज हैं लॉन्ग टर्म तक सस्टेन कर सकें। जब इतनी चीज़ें हो जाती हैं तो एक एग्रीमेंट बनाया जाता है, biodiversity beyond national jurisdictions agreement. Biodiversity beyond national jurisdictions agreement, ऐसा पूछ देगा आपको प्रीलिम्स में कि biodiversity beyond national jurisdiction agreement was sign was या is related to high seas treaty या फिर इंडो पैसिफिक ट्रीटी या फिर Atlantic treaty, none of this. तो इसमें हो जाएगा High Seas Treaty. अब देखो जो High Seas Treaty है ये क्या अचीव करना चाह रहा है कि जो समंदर है उसमें पॉल्यूशन ना हो, लेकिन इसने बेसिकली तीन सब्सटैंटिव ऑब्जेक्टिव को टारगेट किया है। तुम ये चीज़ ऑब्जेक्टिव जो है अपने इंट्रो में लिख सकते हो और अपने बॉडी में इसको और ज़्यादा सब्सटेंशिएट कर सकते हो, जो तुमने इंट्रो में मेंशन किया कि इसका ऑब्जेक्टिव ये है। लेकिन इसका तीन सब्सटेंटिव ऑब्जेक्टिव है। पहला ये कि conservation and protection of marine ecology हो पाए, दूसरा ये कि fair and equitable sharing of benefits from marine genetic resources, और तीसरा ये to make the environmental impact assessment for any activity that can degrade the marine ecosystem. समझाने समझा देता हूँ इसको, इसका क्या मतलब है। तीन ऑब्जेक्टिव पे काम करने की दिशा में ये काम करता है। पहला ऑब्जेक्टिव तो यही है कि conservation and protection of marine ecology. दूसरा हो जाएगा मतलब जो मरीन इकोलॉजी है, जो समंदर के अंदर जो इकोलॉजिकल सिस्टम है, बहुत छोटे-छोटे प्लांट्स होंगे, हज़ारों तरह के जीव होंगे, अलग तरह की मछलियाँ होंगी और भी कुछ मरीन जानवर्स होंगे, उनके, उनका जो डिपेंडेंट है ऑटोट्रॉप्स होंगे, जो प्लांट है तो प्लैंकटन्स होंगे, तो उनका कंजर्वेशन और प्रोटेक्शन। दूसरा है कि इनके उपयोग से क्या होता है कि इनका यूज़ बहुत होता है। अब चाहे मिनरल्स के लिए हो, रेयर अर्थ मिनरल्स के फाइंड करने के लिए हो, जिसको डीप सी माइनिंग भी बोलते हैं, या फिर जो मरीन रिसोर्सेज हैं उनका यूज़ किया जा सके इकोनॉमी को बूस्ट करने में। तीसरा ऑब्जेक्टिव ये है कि किसी भी तरह का काम अगर आप ड्रेजिंग अगर करना चाहते हैं किसी एरिया में, तो एक संस्था ऐसा बनाइए, एक सिस्टम बनाइए कि वहाँ पे इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट होगा। अब ई आई ए होता है ना, हमारा कोई भी नया प्रोजेक्ट अगर आएगा तो उससे पहले ई आई ए होता है। प्रोजेक्ट मतलब जो भी मैन्युफैक्चरिंग के प्रोजेक्ट्स हैं उससे पहले ई आई ए होता है। सिमिलरली यहाँ पे ई आई ए होना चाहिए ताकि ओशंस को फ्री रखा जा सके इन सब चीज़ों से।
अब इसमें एक और ऑब्जेक्टिव राइटर सजेस्ट करते हैं कि यहाँ पे ये भी होना चाहिए कि that should be some provisions for capacity building and transfer of marine technologies to development, uh, developing countries. इसमें चौथा ये भी होना चाहिए कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स हैं, जैसे यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज़ हैं, वो सब डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनके पास enormous number of technological resource है और उनको ये चाहिए कि ये रिसोर्स वो डेवलपिंग कंट्री को भी दें ताकि डेवलपिंग कंट्री भी अपने आप को अपलिफ्ट कर पाए उन टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करके। तो इसमें ये कहा जाता है। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है कि जो 200 नॉटिकल माइल्स है उसको हम लोग नेशनल जुरिस्डिक्शन बोलते हैं, ठीक है। फ्रॉम द कोस्ट लाइन ये 370 किलोमीटर या 200 नॉटिकल माइल, 200 नॉटिकल माइल्स या 370 किलोमीटर्स, ये पूछा है ऑलरेडी। और इसी को हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन भी बोलते हैं। ऐसा एरिया जो इस, जैसे ये इंडिया है, इंडिया का ये 200 नॉटिकल माइल्स वाला जो एरिया होगा ये इसका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन हुआ। इसके बाद वाला जो एरिया है वो जो एरिया है उसको बोलते हैं हाई सीज या इंटरनेशनल वाटर्स, ठीक है। तो स्टार्टिंग का जो होगा 200 नॉटिकल माइल्स कोस्ट के करीब वाला, वो तुम्हारा हो जाएगा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। और इसके बाद वाला इलाका, अब जैसे मैं ये वाला इलाका मानता हूँ, ये सब हाई सीज और इंटरनेशनल वाटर स्टार्ट हो जाएंगे। इन हाई सीज और इंटरनेशनल वाटर्स में किसका पहरा होता है? इसमें हमारी नेवी पेट्रोलिंग करती है। इस इलाके में एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक, ये थोड़ा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है इसमें नेवी पेट्रोल जनरली नहीं करती है। यहाँ पे कोस्टल पुलिस रहता है या कोस्ट गार्ड्स रहते हैं, उनका ड्यूटी रहता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में। मतलब वो जो एजेंसीज हैं, लॉफुल एजेंसीज हैं, वो पैरामिलिट्री हैं और उनका उद्देश्य होता है इंडियन टेरिटरी के अंदर रह के चीज़ों को बचाना। नेवी वाले जो हैं वो इंटरनेशनल वाटर्स में चीज़ों को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। तो एक चीज़ यहाँ से ये समझ में आ गया। अब समंदर के जो भी लॉज एंड रेगुलेशंस हैं वो गवर्न होते हैं एक सिस्टम से, और उस सिस्टम को कहा जाता है अनक्लॉस। अनक्लॉस क्या है? UN convention on the law of seas. कब आया था? उन्नीस सौ बेरासी में आया था। अनक्लॉस जो आया था ये 1982 में आया था। मैं ये कह रहा हूँ, ये आर्टिकल एक बार फिर से पीछे करके सुन लेना, है ना। This is very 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 important for your prelims as well as mains, क्योंकि अगर एक बार क्वेश्चन पूछा गया है किसी टॉपिक से तो उस टॉपिक के तह तक चले जाना है, जितना फैक्ट हो सके उतना फैक्ट रट लेना है उसका। तो इसमें यही सब फैक्ट तुमको बताया जा रहा है। अभी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन पूछा, क्या पता अगला अनक्लॉस के बारे में पूछ ले कि अनक्लॉस कब, ये एग्रीमेंट कब साइन किया गया था। तो ये एग्रीमेंट उन्नीस सौ बेरासी में साइन किया गया था। ये किसको किसको अप्लाई करता है? तो this applies to the entire ocean area, that is territorial और इंटरनेशनल वाटर्स दोनों पे करता है, और कुछ ब्रॉड लीगल फ्रेमवर्क ले करता है ताकि सी का गवर्नेंस हो सके, समंदर का गवर्नेंस हो सके, है ना। बहुत सारी शिपिंग लाइंस गुजरती हैं। कहें तो भारत का जो सत्तर परसेंट ट्रैफिक है ट्रेड का, वो करीब सत्तर परसेंट ट्रैफिक जो है उससे ज़्यादा ही है, अस्सी के करीब। मैं एक सेफ साइड सत्तर लेके चल रहा हूँ क्योंकि एग्जैक्ट डेटा मुझे अभी ख्याल नहीं है।
तो 70% से ऊपर का जो ट्रेड है वो डिपेंड करता है इन शिपिंग लाइंस पे। तो इन शिपिंग लाइंस का इंपॉर्टेंस बहुत हो जाता है इंटरनेशनल एरिना में। तो यही अनक्लॉज जो है ये भी कुछ जनरल प्रिंसिपल सेट करती है for protection and conservation of biodiversity and marine ecology, लेकिन ये स्पेसिफाई नहीं करती है कि इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कैसे किया जाएगा इंटरनेशनल वाटर्स में, चूंकि ये कॉमन प्रॉपर्टी है, सबको अधिकार है गंदा करने का, है ना। तो किस तो इसको मार्कआउट करने के लिए एक High Seas Treaty की बात होती है कि अनक्लॉज जो है वो ऑब्जेक्टिव रखता है लेकिन वो माइन्यूटली काम नहीं कर पा रहा है, इसके लिए हमको हाई सीज की ज़रूरत पड़ी, है ना। तो फिर मरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ क्या होते हैं ये भी आप देख सकते हैं, है ना। तो जो मरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, मतलब जैसे समंदर है, इसका कुछ भी ये मरीन प्रोटेक्टेड एरिया हो गया, तो यहाँ पे जैसे बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में नेशनल पार्क्स का डिवीज़न होता है, वैसे मरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ होते हैं, इनका भी एक अलग स्थान होता है, इनके अंदर में जो रिसोर्सेज हैं उनको लीगल तौर पे प्रोटेक्शन मिलता है। तो इस आर्टिकल का इतना ही मकसद था। High Seas Treaty को हमने अच्छे से समझ लिया और इसमें बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं, उसको तुम याद कर लेना। अब देखो ये क्वेश्चन है कि सॉरी आर्टिकल है defamation case against Wikipedia and safe harbour protection clause. अभी देखो रिसेंटली क्या हुआ है कि एक न्यूज़ एजेंसी है ए एन आई, उसने क्या उसने दिल्ली हाईकोर्ट मूव किया और एक डिफेमेशन फाइल किया है विकिपीडिया के अगेंस्ट में। क्यों? क्योंकि विकिपीडिया पे जो कंटेंट है उसमें ऐसा कुछ लिखा हुआ था जो ए एन आई को लग रहा था कि वो डिफेम हुआ है, उनका जो इज्जत है वो थोड़ा डाउन हुआ है, तो ये विकिपीडिया पे कंप्लेन किया जा सका। अब जो विकिपीडिया पे कंटेंट होता है वो कहीं सेंट्रलाइज नहीं होता है, वो एक कोलैबोरेटिव अप्रोच होता है, मतलब तुम भी जाके एडिट कर सकते हो रजिस्टर करके, ठीक है। वो ओपन सोर्स है, वो नॉन प्रॉफिट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे यूज़र सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं वेबसाइट के लिए। तो जब भी कोई अगर गलत को गलत बोलने वाला को फिर ये लोग सज़ा दे देते हैं ताकि कोई गलत बोल ही ना सके उसको, है ना। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं गलत है, लेकिन एटलीस्ट उसको बोलने का अधिकार तो होना चाहिए ना। अब अगर कुछ बोल दे और तुम सीधा इल्ज़ाम लगा दोगे उस पर बिना किसी, बस just to muzzle their voices, तो ये तो गलत है ना किसी फ्री कंट्री में। अब देखो इसमें कौन कौन से लॉ इन्वॉल्व किया हमारे काम की नहीं है। सेफ हार्बर क्लॉज मेरे काम का है, मैं सिर्फ इसके लिए इस आर्टिकल को पढ़ रहा हूँ। सेफ हार्बर क्लॉज जो है, हमारा जो आईटी एक्ट है, आईटी एक्ट है उसमें सेक्शन 79 है। ये 79 सेफ हार्बर की बात करता है। तो सेफ हार्बर होता क्या है? सेफ हार्बर ये होता है कि कोई भी इंटरमीडियरी किसी भी तरह से लीगली या फिर थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन डेटा या कम्युनिकेशन लिंक को होस्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा जो इसके प्लेटफॉर्म पे होस्टेड है। कहने का मतलब कि अगर फेसबुक पे आप कोई फोटो अपलोड करते हो, इंस्टाग्राम पे कोई आप रील अपडेट करते हो जो कि सरकार के रूल्स का वायलेशन करती है तो सरकार Instagram को नोटिस इसलिए नहीं भेजेगी कि क्यों आप पे डाला गया, उसको ये भेजेगी कि आप इस कंटेंट को रिमूव करो, इस यूज़र की इन्फॉर्मेशन हमको दो, है ना। तो ये जो तरी-, ये जो प्रोविज़न है इसको बोलते हैं सेफ हार्बरिंग क्लॉज, क्योंकि सोशल मीडिया है ना, कब कौन डाल देगा उसका मैनुअल तो वेरिफिकेशन होता नहीं है हर एक पोस्ट का, तो this is not possible also कि मैनुअल इंटरवेंशन किया जा सके। जब मैनुअल इंटरवेंशन नहीं होता है तो इस तरह की चीज़ों को लाने का उद्देश्य भी यही होता है कि फालतू का किसी को परेशान नहीं किया जाए। बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं ये लोग, तो ये लोग इन्वेस्टमेंट है इंडिया में, बहुत बहुत सारे लोग एम्प्लॉयड हैं इसमें, तो ये छोड़ के ना भागें, तो ये उद्देश्य रहता है बेसिकली। तो ये सेफ हार्बर क्लॉज अगर पूछा जाए, safe harbour protection clause is related to which article, which law, तो यहाँ पे कुछ तीन चार एक्ट दे देगा, उसमें IT act जो है वो सही होगा। और सेफ हार्बर के बारे में थोड़ा और पढ़ लोगे तो अच्छा रहेगा और फ्रूटफुल रहेगा तुम्हारे लिए, है ना। मिलते हैं कल, बाय बाय।